हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. अगर आप इस साल का प्रीलिम्स लिख रहे हैं, हमारे कुछ फ्री इनिशिएटिव्स हैं जो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकते हैं। पहला इनिशिएटिव है रिवीजन सीरीज, जो कि दिन में 12 बजे मंडे टू सैटरडे डिस्कस होती है। ज्योग्राफी के ऑलरेडी दो पार्ट्स आ चुके हैं, Madden Julian oscillation, Indian Ocean dipole, El Nino Modoki, La Nina Modoki जैसे कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स काफी कम समय में डिस्कस किए गए हैं। अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी है, राइट, तो I can suggest कि आप ज्योग्राफी की सीरीज जरूर देखें, आपको बहुत ज्यादा मदद होगी अपनी प्रिपरेशन में। अगेन संडे को सुबह 10 बजे एक मैराथन सेशन होता है जहां पे यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस होते हैं। इस बार जो है आईआर का सेशन है और ज्योग्राफी का सेशन ऑलरेडी हो चुका है। काफी डिटेल में लाइन ऑफ थॉट डिस्कस किया है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स भी डिस्कस किए हैं 2015 से 2020 के पेपर्स के। तो again very helpful for your preparation. Last but not the least, हमने हर रोज 8 से 10 टॉपिक्स आपको जो है रिवाइज कराने की बात करी थी विद इन 1 मिनट, तो यूट्यूब शॉर्ट्स के जरिए ऐसे वीडियोस भी हम हर रोज अपलोड कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम this, अगर आप अपने आप को टेस्ट करना चाहते हैं exactly on an entire paper based on the pattern जो यूपीएससी फॉलो करता है, आप हमारी फुल लेंथ टेस्ट सीरीज से भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चन सॉल्व करने की बात करते हैं। पहले आप क्वेश्चंस को एक बार देख लीजिए, हर क्वेश्चन पे आप रुक कर उसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। पहला टॉपिक है आपका ओशनोग्राफी से रिलेटेड, एनसीईआरटी में दो टर्म्स हैं, फ्लो और एब, उसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नेशनल पार्क से रिलेटेड है कि national parks को नॉर्थ टू साउथ जो है अरेंज करना है। तीसरा क्वेश्चन आपका Volcanic Eruption से एसोसिएटेड है कि कॉम्पोजिट वॉल्केनोज क्या होते हैं, कैल्डेराज क्या होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लेयर्स ऑफ द एटमॉस्फेयर से रिलेटेड, Troposphere, Stratosphere और मीजोस्फीयर से एसोसिएटेड कुछ कुछ डेटा यहां पर दिया हुआ है। लास्ट क्वेश्चन है आपका जीएम क्रॉप से related, BT cotton, HTBT cotton क्या होता है उनके बारे में। तो इनको आप पॉज कीजिए, सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और हम चलते हैं अपने सॉल्यूशंस की तरफ। अब ध्यान दीजिएगा, मैं हमेशा इस बात की बहुत ही ज़्यादा फेवर करती हूँ कि जितना ज़रूरी है आपका सही आंसर पे पहुँचना, उतना ही ज़रूरी है एसोसिएटेड लर्निंग्स को भी समझना, because UPSC जो है आपसे क्या पॉइंट पूछेगा इसकी क्लैरिटी किसी को भी नहीं है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि फ्लो जो है वो टाइम है between high tide and low tide जब वाटर लेवल जो है फॉल कर रहा है। दूसरा ऑप्शन कहता है एब जो है टाइम है between low tide and high tide जब वाटर लेवल या टाइड जो है राइज कर रही है। ठीक है, यानी कि आपको ये भी देखना है कि high tide Low tide ही है या नहीं है, क्या high tide to low tide जाने में वाटर फॉल करता है या राइज करता है, और तीसरा इसका नाम क्या है। तो यही पॉइंटर्स जो है आपने दोनों में ढूंढने हैं। तो इसका आंसर है neither one nor two, basically दोनों ऑप्शंस जो है इंटरचेंज कर दिए गए हैं। मैं आपको समझाती हूँ याद कैसे करना है। सबसे पहली चीज, इंटरचेंज में इसका नाम एब है और इसका नाम फ्लो है। देखिए टाइम बिटवीन, अब आपको टाइड्स के बारे में पता है, हाई टाइड्स होती है, Low tides होती है, राइट। तो time between low tide and high tide, जब टाइड लो से हाई की तरफ जाएगी वाटर लेवल क्या करेगा, राइज करेगा, यानी लो टू हाई टाइड के बाद वाटर लेवल जो है हमेशा ही राइज करेगा। इसको आप कहते हो फ्लो। सिमिलरली हम टाइम बिटवीन की बात करेंगे high tide and low tide. जब हाई से Low tide के बाद आप आएंगे तो वाटर लेवल क्या करेगा, नीचे की तरफ आएगा, फॉल करेगा। तो वाटर लेवल फॉल करेगा और इसको आप कहते हो एब। मैं आपको डायग्राम भी दिखाती हूँ, आपको ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। देखिए वाटर लेवल लो से हाई की तरफ जा रहा है, वाटर लेवल क्या कर रहा है, राइज कर रहा है। अब हाई से लो की तरफ नीचे आ रहा है तो वाटर लेवल भी लो हो रहा है। देखिए लो टू हाई ऊपर चला गया, वाटर राइज किया, हाई टू लो नीचे आ गया, वाटर जो है नीचे की तरफ आ गया। सो बेसिकली जब भी आप high low to high tide की तरफ जाओगे वाटर लेवल हमेशा राइज करेगा, इसे कहते हैं फ्लो। और जब भी हाई टू Low tide की तरफ आओगे वाटर लेवल फॉल करेगा, इसको कहते हैं एब। अब ये कॉन्सेप्ट आप बिल्कुल भी नहीं भूल सकते, बस आपको ये याद रखना है कि कौन सा वाला फ्लो है, कौन सा वाला एब है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको अरेंज करनी है national parks from north to south. अब यहां पे मैं आपकी बहुत मदद नहीं कर सकती, आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए। तो यहां पे पॉज कीजिए, सोचिए आपने कौन सा कौन सी स्टेट से जुड़े हुए रीजन में पढ़ा हुआ है, और यहां पे आपका आंसर बनता है बी। सो बेसिकली अगर हम शुरू करें, सबसे पहले है आपका Dudhwa, right, Dudhwa national park UP में। उसके बाद है आपका कान्हा नेशनल पार्क जो है ऑलमोस्ट एमपी के रीजन में है। सिमिलरली बांडीपुर जो है आप देखिए कर्नाटका, एंड साइलेंट वैली जो है केरला। तो सीक्वेंस में जो है आपका Dudhwa, Kanha, Bandipur and Silent Valley की यहां पर बात होगी। तो इसके ऑप्शंस के हिसाब से आप करेक्ट ऑप्शन मार्क कर सकते हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन जुड़ा हुआ है हमारी Volcanic Eruption से। Volcanic Eruptions बेसिकली तीन तरह के वोल्केनोज की यहां बात कर रहा है, composite volcanoes, flood basalt province and caldera volcanoes. तो कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए और देखिए कि इनमें से कौन सा जो है आपको सही तरीके से आता है। तो इसका आंसर है वन ओनली, और दोनों को जो है सेकंड और थर्ड ऑप्शंस को जो है इंटरचेंज कर दिया गया। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बेसिक बताती हूँ, आप उसको डेफिनेटली याद रखेंगे। कैल्डेरा वोल्केनोज जो है most explosive volcanoes of the earth है, राइट। अगर मैं आपको दिखाऊं कैल्डेरा वोल्केनोज जो है डेफिनेटली मोस्ट एक्सप्लोसिव है। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखने वाला वो है कि कैल्डेरा से इवेंचुअली कैल्डेरा लेक्स भी बनती हैं। वो कैसे? सो बेसिकली कैल्डेरा वोल्केनोज जो हैं वो वोल्केनोज हैं जिनका कि लावा मैग्मा जो है क्रस्ट के बहुत पास होता है। अब होता क्या है, because ये क्रस्ट के बहुत पास होता है, लावा मैग्मा बाहर तो आता ही है, प्लस because ये जो लावा या मैग्मा इतना गर्म है तो जो ये क्रस्ट है ये वहीं पर पिघल जाती है, रप्चर हो जाती है और यहाँ बड़े-बड़े डिप्रेशंस बन जाते हैं। क्यों टूट जाती है क्रस्ट? बिकॉज बहुत ज्यादा हीट है इस लावा या मैग्मा में, एंड इवेंचुअली इन डिप्रेशंस में जब पानी भर जाता है तो ये लेक्स बन जाती हैं और तब आप इन्हें कैल्डेरा लेक्स भी कहते हो। तो caldera yes are the most explosive volcanoes, but more importantly ये जो है कैल्डेरा लेक से भी एसोसिएटेड है। नेक्स्ट आप देखिए फ्लड बसाल्ट प्रोविंसेस। जब हम बसाल्ट की बात करेंगे इसका मतलब है सिलिका कंटेंट की बेसिकली बात हो रही है। तो होता क्या है, सिंपल सी बात समझिए, अगर तो कोई वोल्केनो से जो कंटेंट आ रहा है, राइट, अगर तो वो बहुत ज़्यादा फ्लूइड है, बहुत ज़्यादा पतला है, थिन है, या लेट्स से विस्कोसिटी उसकी बहुत कम है, तो पानी या लेट्स से नॉट पानी बट मतलब जिस तरह से वोल्केनो है, अगर वो बहुत ज़्यादा विस्कस नहीं है, बहुत ज़्यादा फ्लूइड की तरह कम विस्कोसिटी है, बहुत घनत्व नहीं है उसमें, तो जो आपका वोल्केनो है उसका सामान जो है बहुत दूर तक जाएगा। लेकिन मान लो कि वो जो सामान है, जो वोल्केनो है, जो लावा है आपका, वो बहुत ही ज़्यादा विस्कस है, बहुत ही ज़्यादा भारी है, तो वो बहुत दूर तक नहीं जाता है, वो यहीं यहीं कहीं सेटल हो जाएगा। तो फ्लड बसाल्ट प्रोविंसेस का जो लावा है, जो मैग्मा है, ये बहुत ज़्यादा फ्लूइड होता है, बहुत ज़्यादा विस्कस नहीं होता। फ्लूइड होने की वजह से ये बहुत दूर तक जो है जाता है, और बहुत दूर तक जाने में क्या होगा, जब इवेंचुअली ये लावा जब ठंडा होगा, सेटल हो जाएगा, तो बहुत बड़े-बड़े रॉक स्ट्रक्चर्स बनाएगा कुछ ऐसे। तो क्योंकि अभी बहुत दूर चले गए, बहुत दूर तक जो है लावा के रीजन्स बन गए, फिर ठंडे हो गए, फिर बहुत बड़े-बड़े ऐसे स्ट्रक्चर्स बन गए, तो बहुत दूर तक के रीजन्स को कलेक्टिवली ये कह देते हैं कि बसाल्ट के प्रोविंसेस बन गए। तो बसाल्टिक लावा जो है हमेशा बहुत ही फ्लूइड होता है, बिकॉज ये बहुत दूर तक जो है फ्लो करता है। इसके कंपैरिजन में जो कंपोजिट वोल्केनोज होते हैं, आप याद रखना कि इनका लावा जो है विस्कस होता है, बहुत दूर तक नहीं जाता, और एक्चुअली यहीं पर आसपास जो है जहां से भी वेंट आउट होता है वहां पर ये सेटल हो जाता है। एक और वोल्केनो जो यहाँ पे है शील्ड वोल्केनो। शील्ड वोल्केनो का लावा जो है हमेशा बहुत ही फ्लूइड होगा। तो ये कुछ पॉइंटर्स हैं जो हेल्प करेंगे एग्जाम में आपके क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। अब अगर हम, हम हमारे ऑप्शंस पे वापस आए तो आपको पता है कैल्डेरा जो है मोस्ट एक्सप्लोसिव है और कैल्डेरा लेक्स का भी कॉन्सेप्ट आपको पता है। फ्लड बसाल्ट में आपको पता है कि फ्लूइड है, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस तक जाएगा, इतने लॉन्ग डिस्टेंस पे कि बड़े-बड़े प्रोविंसेस बन जाएंगे उसी पर्टिकुलर लावा के ठंडे हुए स्ट्रक्चर्स के। तो अगेन आपको पता है फ्लड बसाल्ट जो है लॉन्ग डिस्टेंस जाता है क्योंकि फ्लूइड है। कॉम्पोजिट वोल्केनोज मैंने बताया कि इनका लावा ज्यादा विस्कस होगा और ये वहीं के वहीं जो है लावा सेटल हो जाता है। ठीक है, सो पहला ऑप्शन आपका सही है, सेकंड और थर्ड आपका इंटरचेंज हुआ। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। पहला ऑप्शन है आपका Troposphere से रिलेटेड, दूसरा है Stratosphere से और तीसरा मीजोस्फीयर से। तो कुछ सेकंड के लिए पॉज कर लीजिए वीडियो, देखिए लेयर्स ऑफ द एटमॉस्फेयर से आपको कितना पार्ट याद है और आपका करेक्ट आंसर है all are correct actually. Now यहां पे ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कुछ कीवर्ड्स पे ध्यान दें। Troposphere is influenced by jet streams and, uh, जो है, uh, let's say all the other seasons या वेदर फिनोमेना। दूसरा ऑप्शन कहता है stratosphere is almost free from clouds making it ideal for flying aeroplanes. और तीसरा ऑप्शन कहता है meteorites burn up in the mesosphere. अगर यहां लिखा होता कि Troposphere में सिर्फ और सिर्फ Troposphere में सारे सीजन या जेट स्ट्रीम्स होते हैं, आपका आंसर गलत होता, राइट। ध्यान रखना, हमें हमेशा लगता है कि सारे फिनोमेना जो है सिर्फ Troposphere में हो रहे हैं। याद रखना majority weather phenomena, cyclones, anti cyclones, precipitation, cloud formation troposphere में हो रहे हैं, यस, लेकिन Stratosphere में भी, कैटेगोरिकली लोअर Stratosphere में भी कुछ हद तक होते हैं। बेसिकली पता, हमने सिंपल सी चीज समझनी है, बादल को नहीं पता कि यहाँ पे जो है Troposphere खत्म हो गया, अब नहीं मुझे ऊपर जाना, कुछ ना कुछ जो है मिक्सिंग रहती ही है। इसीलिए देखो यहाँ पे ऑप्शन में कहता है कि Troposphere इन्फ्लुएंस्ड है। अगर ऑप्शन कहता कि सारे वेदर फिनोमेना सिर्फ Troposphere में होते हैं तो आपका ऑप्शन गलत होता, क्योंकि क्लाउड फॉर्मेशन जो है लोअर Stratosphere में भी होती है, यहाँ पे सिरस क्लाउड्स मिलते हैं। सिमिलरली जब हम Stratosphere की बात करते हैं, Stratosphere के सिर्फ लोअर रीजन्स में आपको क्लाउड्स मिलते हैं, अपर रीजन्स में बहुत ज्यादा क्लाउड्स नहीं मिलते। तभी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है stratosphere is almost free from clouds, right. कुछ हद तक वेदर फिनोमेना से एसोसिएटेड है क्योंकि कुछ हद तक क्लाउड्स हैं, कुछ हद तक रेनफॉल की भी बात होगी, पर यहाँ पे जो कंडीशन है वो आइडियल है वो फ्लाइंग एरोप्लेन्स। ऐसा नहीं कह रहे कि एरोप्लेन सिर्फ यहीं फ्लाई हो सकते हैं, एरोप्लेन ऊपर से नीचे भी तो आते हैं जमीन पे, सो Troposphere से फ्लाई तो कर ही रहे हैं। तो ये चीजें आपने याद रखनी है। आइडियल कंडीशंस क्यों है? मान लो एरोप्लेन, अ, जा रहा है, एक तरफ से बारिश हो रही हो, एक तरफ से साइक्लोन आ रहा है, देन व्हाट?
तो Stratosphere में क्योंकि लोअर Stratosphere तक ही आपका मेजॉरिटी जो है वेदर फिनोमेना चलता रहता है, तो ऊपर जो है ऐसी, uh, लेट्स से लाइटनिंग या रेनफॉल जैसी बहुत सारे फिनोमेनाज हैं जिसको एयरप्लेन्स को एनकाउंटर नहीं करना पड़ता और वो आराम से जो है मैक्सिमम एफिशिएंसी जो है फ्लो कर सकते हैं। लेकिन yes, they are also capable of flying in the lower Stratosphere या Troposphere. It is just that ideal conditions कहाँ है? Stratosphere में है। तभी आपका क्वेश्चन देखो आइडियल कंडीशन बोलता है फॉर फ्लाइंग एरोप्लेन्स। Meteorites की जब हम बात करते हैं, अगर आप इस डायग्राम को भी देखें, मी-, मीजोस्फीयर पे इनकी मेजॉरिटी बर्निंग शुरू होती है। ऐसा क्यों है? थर्मोस्फीयर पे ना बेसिकली होता क्या है कि पार्टिकल्स इतने दूर दूर हैं कि, अ, लेट्स से प्रेशर ही नहीं है वहां पे। जब प्रेशर ही नहीं है, पार्टिकल्स ही इतने दूर दूर हैं, तो इससे, इससे उन पार्टिकल्स का टकराना और उसकी वजह से इनका बर्न होना जो है बहुत ही ज्यादा इसकी पॉसिबिलिटी कम होती है। इसीलिए बिकॉज पार्टिकल्स बहुत दूर हैं, प्रेशर बहुत कम है, इस मीटियोराइट पे प्रेशर ही नहीं पड़ता, राइट, पार्टिकल्स ही इससे टकराते नहीं, सो दैट इसकी बर्निंग शुरू हो जाए। This is the exact phenomena which happens. ठीक है, तो आप जो है सेम चीज याद रखेंगे, Troposphere पे yes majority of the weather phenomena is associated. Stratosphere में लोअर लेवल्स पे आपको क्लाउड्स मिलते हैं, ऑलमोस्ट फ्री है क्लाउड से बट नॉट एंटायरली। और Meteorites जो है मीजोस्फीयर पे आने पे बर्न कर जाते हैं। M for meteorites, M for mesosphere याद रखने में मदद करेगा। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन आपका GM Crops के बारे में है, बीटी कॉटन और एचटीबीटी कॉटन। पहला ऑप्शन कहता है बीटी कॉटन एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट क्रॉप है जो कि कॉम्बैट करती है बोलवर्म को। दूसरा ऑप्शन है एचटीबीटी कॉटन एक extra layer of modification add करती है जो प्लांट को रेजिस्टेंट बनाती है टू हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट। तो यहाँ पे आपके ध्यान देना दोनों ऑप्शंस करेक्ट हैं और आपका आंसर बनता है neither one not two. Neither one not two क्यों बनता है? बिकॉज आपसे पूछा है इनमें से कौन से इनकरेक्ट है। जब दोनों ही करेक्ट हैं तो कोई इनकरेक्ट है ही नहीं। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि बीटी कॉटन और, uh, एचटीबीटी कॉटन बेसिकली क्या कर रहा है। सो, ध्यान देना, कॉटन को जो है इंपैक्ट करता है एक इंसेक्ट कॉल्ड कॉटन बोलवर्म। अब किया क्या जाता है, कॉटन के जेनेटिक मेकअप में कुछ चेंजेस किए जाते हैं सो दैट ये जो नया कॉटन है जिसका नाम अब बीटी कॉटन हो चुका है, जेनेटिक मेकअप चेंज करने के बाद वो एक इंसेक्टिसाइड प्रोड्यूस करता है जो कि कॉम्बैट करेगा कॉटन बोलवर्म को। देखिए इंसेक्ट के अगेंस्ट इंसेक्टिसाइड यूज किया जाता है, पेस्ट के अगेंस्ट पेस्टिसाइड यूज किया जाता है। तो बेसिकली आपने जेनेटिक मेकअप बदल दिया कॉटन का और अब आप उसने उसे बीटी कॉटन बना दिया जो इनहेरेंटली एक ऐसा इंसेक्टिसाइड जो है प्रोड्यूस करेगा जो कि कॉटन बोलवर्म को जो है कॉम्बैट करेगा। एचटीबीटी कॉटन क्या होता है, ये एक extra layer of modification add कराता है और प्लांट को रेजिस्टेंट बनाता है टू हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट। मैं आपको थोड़ा सा समझाती हूँ यहाँ क्या होता है। जब भी आप खेत को तैयार करते हो आ, <clears throat> फसल के लिए, तो कभी-कभी ना वहां पे कुछ अनवांटेड प्लांट्स होते हैं। इन अनवांटेड प्लांट्स को आप वीड्स कहते हो, राइट, W E E D S. तो अब होता क्या है, इन वीड्स को हटाने के लिए डेफिनेटली मैनुअली भी हटाया जा सकता है, है ना। आप लोगों से कहिए जो भी आपसे एसोसिएटेड है कि उन वीड्स को मैनुअली जो है वहां से हटा दें। एक पॉसिबिलिटी क्या है, आप इन वीड्स पे जो है हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट छिड़क सकते हो, सो that वो जो अनवांटेड वीड्स है अब वो जो है आपकी खेती में जो है इंट्रूजन ना करें। लेकिन अब दिक्कत कहाँ है, जब आपने उन वीड्स पे ग्लाइफोसेट नाम का हर्बिसाइड छिड़क दिया, at certain point of time ये ग्लाइफोसेट जो है बगल में जो आपकी कॉटन की क्रॉप है उसको भी जो है अफेक्ट कर सकता है। दिक्कत क्या है, ये ग्लाइफोसेट जो है ये कैंसर कॉजिंग है। तो अब अगर ये आपकी फूड चेन में आ जाता है या आपकी क्रॉप से जुड़ जाता है, डेफिनेटली हार्मफुल है ह्यूमन बींग्स के लिए। तो सो that अगर ग्लाइफोसेट को छिड़का भी जाए इन वीड्स पे, कॉटन की फसल पे इम्पैक्ट ना आए, तो H T B T cotton में जो है बेसिकली बीटी कॉटन में ही आगे एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ चेंज कर दिया जाता है इनके जेनेटिक मेकअप में, सो that अब अगर इन पे हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट का इम्पैक्ट आता भी है तो भी प्लांट को आपने ऑलरेडी जेनेटिकली मॉडिफाई करके रेजिस्टेंट बना दिया है to this particular herbicide. That's it. यही मैकेनिज्म हो रहा है बीटी कॉटन और एच टी बी टी कॉटन में। अच्छा, अब एक और बात आती है कि आ, कौन है जो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल है फॉर ऑल द प्रपोजल्स की जेनेटिकली इंजीनियर्ड ऑर्गेनिजम्स या प्रोडक्ट्स इंडिया में उनके फील्ड ट्रायल्स कैसे होंगे, X Y Z everything associated with it, right. तो इसके लिए आपकी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है for appraisal of such proposals, और ये आती है under ministry of environment forest and climate change. ठीक है जी, तो आई होप आपने पांच क्वेश्चन के आंसर्स तो किए ही, कुछ आपकी यहाँ पे लर्निंग्स भी रही हो। Last but not the least, मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अपने वीक एरियाज को जो है समझें, वीक एरियाज पे प्रेप करना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी आपके वीक एरियाज हैं आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए हमसे जुड़ सकते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ज्योग्राफी की ही बात करें तो कंटेंट वीडियोस रहेंगे, पूरे साल भर के आपके वीकली करंट अफेयर्स रहेंगे, हर कंटेंट के बाद कुछ एमसीक्यूज रहेंगे, प्लस कुछ मेंस के क्वेश्चंस भी रहेंगे जो आप जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो that was all from my end. Keep studying, keep revising, all the best दोस्तों, बाय बाय।